नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए एक सीरीज स्टार्ट किए थे जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन मैथ का पंद्रह क्वेश्चन करते हैं। वो हमारा क्वेश्चन या तो प्रीवियस ईयर रहता है या प्रीवियस ईयर के ऊपर आधारित रहता है। चलिए उस सीरीज में आज आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया, एक विक्रेता वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचता है परंतु बेचते समय कम तौलता है और 25% का लाभ प्राप्त करता है, तो एक किलो में वह कितना कम तौलता है। हमें क्या निकालना है कि वह एक किलो में कितना कम तौले ताकि उसे सीपी पे बेचने के बाद भी उसे 25% का प्रॉफिट हो। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस 25% को फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। हम 25% को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, 25% को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, एक बटा चार हो जाएगा। तो हम यहाँ से वस्तु का सीपी और एसपी का रेशियो निकाल सकते हैं। हम यहाँ से वस्तु का सीपी और एसपी का रेशियो निकाल सकते हैं। अगर वस्तु का सीपी और चार यूनिट होगा तो एसपी कितना हो जाएगा, चार पे एक का प्रॉफिट, यानी कितना में बिकेगा, पाँच में। यानी सीपी और एसपी का रेशियो हमारा क्या हो गया, फोर is to five हो गया। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वस्तु को क्रय मूल्य पे बेचने के बाद भी उसे 25% का प्रॉफिट हो रहा है। तो हमसे पूछ रहा है कि एक किलो में वह कितना कम तौल रहा होगा। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक किलो की वस्तु का कुछ सीपी मान लेते हैं। अब देखिए एक किलो को अगर हम ग्राम में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार ग्राम। यानी एक हज़ार ग्राम की कोई वस्तु है, एक हज़ार ग्राम की कोई वस्तु है जिसका सीपी जो है, सीपी कितना है, एक हज़ार रुपये है। एक हज़ार ग्राम की कोई वस्तु है जिसका सीपी कितना है, एक हज़ार रुपये है। अब देखिए वह वस्तु को सीपी पे ही बेच रहा है, यानी ये क्या हो गया, ये जो हो गया उसका एसपी हो गया। तो हम यहाँ से एसपी और सीपी का रेशियो निकाल सकते हैं। अब देखिए ये हमारा एसपी हो गया, एसपी कितना है, पाँच यूनिट है, एसपी पाँच यूनिट है तो सीपी कितना है, चार यूनिट। यानी पाँच यूनिट का वैल्यू अगर एक हज़ार रुपया है तो हम यहाँ से चार यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। पाँच यूनिट का वैल्यू एक हज़ार रुपया है तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो सौ रुपया। तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, आठ सौ रुपया हो जाएगा। चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, आठ सौ रुपया हो जाएगा। अब देखिए एक हज़ार रुपया में एक हज़ार ग्राम वस्तु का सीपी है, एक हज़ार रुपया में एक हज़ार वस्तु ग्राम का वस्तु का सीपी है, तो आठ सौ रुपया में आठ सौ रुपये में कितना ग्राम वस्तु का सीपी हो जाएगा, हम यहाँ से निकाल सकते हैं। यानी एक हज़ार रुपये में एक हज़ार ग्राम की वस्तु है तो आठ सौ रुपये में कितना हो जाएगा, आठ सौ रुपये में आठ सौ ग्राम की वस्तु हो जाएगा। आठ सौ रुपये में आठ सौ ग्राम की वस्तु हो जाएगा। यानी वस्तु का, जिस वस्तु को बेच रहा है यानी उसका सीपी कितना पड़ रहा है, सीपी जो है आठ सौ रुपये पड़ रहा है और एसपी वो कितना ले रहा है, ग्राहक से वो कितना ले रहा है, एक हज़ार रुपया ले रहा है, जिसके कारण उसे पच्चीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है। यानी वो वस्तु दे कितना रहा है, वस्तु दे कितना रहा है, एक हज़ार ग्राम के जगह वह दे कितना रहा है, आठ सौ ग्राम दे रहा है। यानी वस्तु कितना कम दे रहा है, हम इस एक हज़ार में से आठ सौ ग्राम माइनस करेंगे, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, दो सौ ग्राम। यानी वह एक किलो में दो सौ ग्राम वस्तु कम दे रहा है ग्राहक को। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया केवल शिवा और राजू ही महाविद्यालय के चुनाव में खड़े हुए। शिवा को वैध मतों के कुल 55% मत प्राप्त हुए, 20% मत अवैध भी थे। यदि कुल 7500 मत पड़े तो राजू को कुल कितने वैध मत प्राप्त हुए। हमें क्या निकालना है, राजू को जो है कुल कितने वैध मत प्राप्त हुए। तो देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि शिवा को वैध मतों के 55% मत प्राप्त हुए, यानी शिवा को 55% प्राप्त हो रहा है अगर वैध मत का, तो राजू को कितना मिल जाएगा, 45% मिल जाएगा। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, वैध मतों की संख्या निकालते हैं। हमें क्वेश्चन में दिया कि 20% मत जो है अवैध थे, यानी हमें जो है कुल मतों की संख्या दिया हुआ है। हमें कुल मतों की संख्या कितना दिया हुआ है, 7500। कुल मतों की संख्या कितना दिया हुआ है, 7500। तो देखिए हम 7500 का अगर 20% अवैध है तो वैध कितना होगा, 80%। तो हम इसका 80% निकालेंगे, ये हमारा क्या निकल के आ गया, वैध मतों की संख्या निकल के आ गया। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया है कि शिवा को जो है वैध मतों का 55% मिल रहा है, तो राजू को कितना मिल रहा होगा, 45%। और हमसे पूछ भी क्या रहा है राजू का, यानी हम इसका 45% निकालेंगे, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से दो जीरो से दो जीरो काट सकते हैं। हम इसे अगर 25 से काटें तो ये 25 से 3 बार में जाएगा, ये 25 से 4 बार में जाएगा। हम इसे अगर 4 से काटें तो ये 4 से 20 बार में जाएगा, यानी यहाँ से हमारा क्या हो गया, 20 में हम 3 से गुना करेंगे ये हो जाएगा 60 गुने 45। हम 45 में अगर 60 से गुना करेंगे ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 0 0 हाथ में 3, ये कितना हो जाएगा 24 3 27। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया कि राजू को कुल वैध मतों का कितना मिल गया, 2700 वोट मिल गया। कितना मिल गया, 2700 वोट मिल गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कुछ आदमी किसी निश्चित कार्य को बारह दिनों में कर सकते हैं, यदि पांच आदमी कार्य छोड़कर चले जाएं तो कार्य समाप्त होने में चार दिन की देरी होती है, तब आदमियों की संख्या क्या होगी। हमें क्या निकालना है, आदमियों की संख्या निकालना है। तो देखिए हम यहाँ एमडीएच फार्मूला का यूज कर सकते हैं। हमने मान लिया कि एक आदमी थे, हमने मान लिया कि एक आदमी थे और एक आदमी बारह दिन में काम कर रहे थे, यानी एक आदमी बारह दिन में जितना काम कर रहे होंगे उतना ही काम जब पांच आदमी काम छोड़ के चले गए, यानी अब आदमी कितना हो गए, एक्स माइनस फाइव हो गए, तो चार दिन की देरी हो जा रही है। यानी पहले बारह दिन का समय लग रहा था, अब जो है चार दिन ज़्यादा लग रहा है, यानी अब समय कितना लग रहा है, सोलह दिन का समय लग रहा है। हम देखें इसे अगर चार से काटेंगे तो ये चार से तीन बार में जाएगा और ये चार से चार बार में जाएगा। यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा थ्री एक्स इक्वल टू ये कितना हो जाएगा four x, four x minus क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब देखिए इस माइनस बीस को अगर हम इस साइड लेके आएंगे तो हमारा प्लस में हो जाएगा और इस थ्री एक्स को उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा माइनस में हो जाएगा। यानी यहाँ से क्या हो जाएगा, फोर एक्स में से थ्री एक्स माइनस करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बीस। यानी पहले आदमियों की संख्या क्या होगी, बीस होगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है नल ए किसी टंकी को 12 मिनट में भर सकता है, नल बी उसी टंकी को 20 मिनट में भर सकता है। दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाता है, किंतु नल में रुकावट की वजह से नल अपनी क्षमता का 75% से पानी भरता है। अगर रुकावट टंकी भरने से थोड़ी देर पहले ठीक हो जाता है तो टंकी 9 मिनट में भर जाती है। तो बताएं कि रुकावट टंकी भरने से कितना समय पहले ठीक हुआ था। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ बारह मिनट और बीस मिनट, हम इसका एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ है, समय हमारा क्या दिया हुआ है, बारह मिनट और बीस मिनट। बारह और बीस का हम एलसीएम निकालेंगे। बारह और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। हम टंकी की धारिता मान लेंगे, टंकी की कैपेसिटी मान लेंगे साठ यूनिट, टंकी की कैपेसिटी मान लेंगे साठ यूनिट। अब देखिए साठ यूनिट कैपेसिटी वाली टंकी है जिसे ए अकेले भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, बारह मिनट का समय ले रहा है। ए अकेले भर रहा है तो बारह मिनट का समय ले रहा है, और बी अकेले भर रहा है, बी अकेले भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, बीस मिनट का समय ले रहा है। बी अकेले भर रहा है तो बीस मिनट का समय ले रहा है। तो हम यहाँ से दोनों नल का एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। ए जो है बारह मिनट में अगर साठ यूनिट पानी भर रहा है तो एक मिनट में कितना भर रहा होगा, पाँच यूनिट पानी भर रहा होगा। बी जो है बीस मिनट में अगर साठ यूनिट पानी भर रहा है तो एक मिनट में कितना भर रहा होगा, तीन यूनिट पानी भर रहा होगा। दोनों नल का हमारा एफिशिएंसी निकल के आ गया। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दोनों नल को एक साथ खोल दिया जा रहा है, किंतु नल में रुकावट होने के कारण नल अपनी क्षमता का पचहत्तर प्रतिशत पानी भेज रहा है, यानी पच्चीस प्रतिशत पानी क्या हो रहा है, पच्चीस प्रतिशत पानी बर्बाद हो जा रहा है। तो जिसके कारण जिसके कारण टंकी भरने में कितना समय लग रहा है, नौ मिनट का समय लग रहा है। टंकी भरने में नौ मिनट का समय लग रहा है। तो देखिए हम सबसे पहले ये निकाल लेते हैं कि अगर दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो नौ मिनट में टंकी के अंदर कितना पानी जाना चाहिए था। तो देखिए अगर दोनों को एक साथ खोल दिया जाए, ए प्लस बी, अगर दोनों को एक साथ खोल दिया जाए यानी नौ मिनट में दोनों जो है नौ मिनट में कितना पानी भरेंगे हम यहाँ से निकाल सकते हैं। ए जो है एक मिनट में पाँच यूनिट पानी भर रहा है और बी एक मिनट में तीन यूनिट पानी भर रहा है, यानी दोनों मिलके एक मिनट में आठ यूनिट पानी भरेंगे। तो नौ मिनट में कितना पानी भर जाना चाहिए, नौ गुने आठ, यानी ये कितना हो जाएगा, बहत्तर यूनिट। बहत्तर यूनिट पानी भर जाना चाहिए था, लेकिन टंकी का कैपेसिटी कितना है, टंकी का कैपेसिटी है साठ यूनिट। देखिए टंकी की जितना धारिता है उतना ही पानी भर पाएगा, धारिता से ज़्यादा पानी नहीं भर पाएगा, यानी पानी कितना बर्बाद हो रहा है। हम इस बहत्तर में से अगर साठ को माइनस करेंगे तो हमारा कितना निकल के आ जाएगा, बारह यूनिट, यानी बारह यूनिट पानी बर्बाद हो रहा है। बारह यूनिट जो है पानी बर्बाद हो रहा है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि नल में रुकावट होने के कारण नल जो है अपनी क्षमता का पचहत्तर प्रतिशत पानी ही भेज पा रहा है, यानी पच्चीस प्रतिशत पानी बर्बाद हो रहा है। तो देखिए हम ये निकाल सकते हैं कि पच्चीस प्रतिशत पानी बर्बाद हो रहा है तो बारह यूनिट पानी बर्बाद होने में कितना समय लगेगा, बारह यूनिट पानी बर्बाद होने में कितना समय लगेगा। तो देखिए ए की एफिशिएंसी कितना है पाँच यूनिट और बी की एफिशिएंसी कितना है तीन यूनिट, यानी दोनों मिलके एक मिनट में आठ यूनिट पानी भर सकते थे, लेकिन इसका पच्चीस प्रतिशत बर्बाद हो रहा है। यानी हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि बारह यूनिट पानी बर्बाद होने में कितना समय लगेगा, दोनों नल को एक साथ खोला जाए तो दोनों मिलके एक मिनट में आठ यूनिट पानी भर सकते थे, लेकिन इसका पच्चीस प्रतिशत बर्बाद हो रहा है, इसका जो है पच्चीस प्रतिशत बर्बाद हो रहा है, इसका पच्चीस प्रतिशत बर्बाद हो रहा है, यानी एक मिनट में कितना बर्बाद हो रहा है हम यहाँ से निकाल सकते हैं। और इसे हम भाग देंगे अगर बारह में तो हमारा ये निकल के आ जाएगा कि बारह यूनिट पानी बर्बाद होने में कितना समय लगेगा। हम इसे काटेंगे पच्चीस से, ये पच्चीस से कितने बार में चला जाएगा, चार बार में। हम इसे चार से काटेंगे तो ये चार से कितना बार में चला जाएगा, दो बार में। हम इसे दो से काटेंगे तो बारह दो से छः बार में चला जाएगा। यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, छः मिनट में, यहाँ से हमारा निकल के आ गया कि छः मिनट में जो है बारह यूनिट पानी बर्बाद हो गया होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि टंकी भरने से कुछ समय पहले जो है नल की रुकावट ठीक हो जा रही है, यानी नल में रुकावट कितना देर तक होगी, छः मिनट तक नल में रुकावट होगी। तो हमसे पूछ रहा है कि टंकी भरने से कितना समय पहले जो है नल का रुकावट सही हुआ था। टंकी के रुकावट के साथ नल में पानी भर रहा था और कुछ समय पहले रुकावट सही हो जाने के बाद टंकी जो है नौ मिनट में भर जा रही है, यानी रुकावट कितना समय तक था, रुकावट जो है छः मिनट तक था और टंकी जो है पूरे नौ मिनट में भर रही है, यानी रुकावट जो है टंकी भरने से कितना समय पहले सही हो गया हम ये निकाल सकते हैं। इस नौ मिनट में से नौ मिनट में से हम माइनस करेंगे, नौ मिनट में से अगर हम माइनस कर लें, नौ मिनट में से नौ मिनट में से माइनस कर लें हम छः मिनट, छः मिनट, तो हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, हमारा आंसर निकल के आ गया तीन मिनट। यानी टंकी भरने से तीन मिनट पहले जो है नल की रुकावट सही हुई होगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तीन मिनट। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है कोई धनराशि साधारण ब्याज के किसी दर पर दो वर्ष के लिए निवेशित की जाती है, यदि निवेशित एक प्रतिशत ज़्यादा ब्याज दर पर किया जाता है तो उसे चौबीस रुपये अधिक ब्याज मिलता है, वह धनराशि बताएं। हमें क्या निकालना है, प्रिंसिपल निकालना है। देखिए साधारण ब्याज में क्या होता है, साधारण ब्याज में हमें प्रत्येक साल बराबर ब्याज मिलता है, साधारण ब्याज में हमें प्रत्येक साल प्रिंसिपल का बराबर ब्याज मिलता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि अगर निवेशित जो है एक प्रतिशत ज़्यादा ब्याज दर पे किया जाता, यानी अगर एक प्रतिशत ज़्यादा ब्याज दर पे किया जाता, यानी पहले साल हमें एक प्रतिशत ज़्यादा मिलता, दूसरे साल भी हमें क्या मिलता, एक प्रतिशत ज़्यादा मिलता, और हमें समय कितना दिया हुआ है, दो साल का हमें समय दिया हुआ है। तो देखिए दो साल में अगर एक प्रतिशत ज़्यादा ब्याज दर पे निवेश किया जाता तो दो साल में कितना मिल जाता, प्रिंसिपल का दो प्रतिशत ज़्यादा उसे ब्याज मिल जाता। यानी प्रिंसिपल का प्रिंसिपल का अगर हम दो प्रतिशत निकालेंगे, प्रिंसिपल का दो प्रतिशत, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, प्रिंसिपल का दो प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा, चौबीस रुपये के बराबर। प्रिंसिपल का दो प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा, चौबीस रुपये के बराबर। हमें क्या निकालना है, प्रिंसिपल निकालना है। हमें क्या निकालना है, प्रिंसिपल निकालना है। तो देखिए ये हो जाएगा पी गुने दो बटा सौ इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौबीस। अब देखिए हम इसे दो से अगर चौबीस को काटेंगे तो ये बारह बार में जाएगा, यानी यहाँ से हमारा पी क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से हमारा पी निकल के आ जाएगा बारह सौ रुपया। पी क्या निकल के आ जाएगा, बारह सौ रुपया। यानी प्रिंसिपल हमारा क्या निकल के आ गया, बारह सौ रुपया निकल के आ गया। हमसे क्या पूछ रहा था, प्रिंसिपल पूछ रहा था। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक लाख बीस हजार रुपये पर पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष ब्याज की दर से दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें जब ब्याज की गणना वार्षिक हो। हमें क्या निकालना है, दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। देखिए साधारण ब्याज में क्या होता है, साधारण ब्याज में हमें प्रत्येक साल ब्याज क्या मिलता है, बराबर मिलता है। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में हमें क्या होता है, पहले साल हमें केवल प्रिंसिपल पे ब्याज मिलता है, दूसरे साल हमें प्रिंसिपल पे तो मिलता ही है, प्लस का हमें क्या मिलता है, जो पहले साल ब्याज मिल चुका होता है उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलता है। यानी हमें दो साल का समय दिया हुआ है, दो साल का हमें समय दिया हुआ है, तो देखिए हमसे दूसरे वर्ष का क्या पूछ रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा है। तो हम सबसे पहले यहाँ दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे। देखिए पहले साल हमें प्रिंसिपल का क्या मिलेगा, केवल पाँच प्रतिशत मिलेगा। यानी हम इस एक लाख बीस हज़ार का अगर पाँच प्रतिशत निकालेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, छः हज़ार रुपया हो जाएगा। यानी पहले साल हमें केवल प्रिंसिपल का ब्याज मिल जाएगा पाँच प्रतिशत, कितना मिल जाएगा, छः हज़ार रुपया। अब देखिए दूसरे साल हमें प्रिंसिपल पे तो मिलेगा ही पाँच प्रतिशत, यानी प्रिंसिपल का पाँच प्रतिशत कितना हो जाएगा, छः हज़ार रुपया। फिर दूसरे साल हमें प्रिंसिपल पे तो मिलेगा ही, प्लस का हमें क्या मिलेगा, जो पहले साल ब्याज मिल चुका है उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलेगा। यानी इस छः हज़ार का अगर हम पाँच प्रतिशत निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ रुपया हो जाएगा। अब देखिए हमसे क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, हमसे केवल पूछ रहा है दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज। देखिए पहले वर्ष हमें कितना मिला, प्रिंसिपल का छः हज़ार रुपया, दूसरे वर्ष हम हमें कितना मिल गया, प्रिंसिपल का छः हज़ार प्लस का तीन सौ रुपया। यानी यहाँ हमसे पूछ रहा है दूसरे वर्ष का सी आई, यानी दूसरे वर्ष का सी आई कितना हो जाएगा, छः हज़ार रुपया प्लस का तीन सौ रुपया। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, तिरसठ सौ रुपया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तिरसठ सौ रुपया निकल के आ गया। हमसे दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा था, दूसरे वर्ष का हमारा चक्रवृद्धि ब्याज कितना निकल के आ गया, तिरसठ सौ रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया प्रथम दो सौ दस प्राकृतिक सम संख्याओं का औसत ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, औसत निकालना है। तो देखिए हमें सबसे पहले हमें सबसे पहले लगातार प्राकृतिक सम संख्याओं का योग निकालने आना चाहिए। तो देखिए योग निकालने का हमारा फार्मूला क्या होता है, अगर हमें लगातार एन तक अगर हमें लगातार एन तक प्राकृतिक सम संख्या दिया हो तो हम उसका योग कैसे निकालते हैं, हम उसका योग निकालते हैं, हम उसका योग कैसे निकालते हैं, n into n plus one, ये हमारा योग निकालने का फार्मूला है। अब देखिए हमें औसत निकालना हो, अगर लगातार एन तक लगातार एन तक प्राकृतिक सम संख्या दिया हो, अगर हमें उसका औसत निकालना हो, हमें उसका औसत निकालना हो तो देखिए हम औसत कैसे निकालेंगे, हम योग निकाल के हम योग निकाल के और हम संख्या से अगर भाग दे देंगे तो हमारा औसत निकल के आ जाएगा। यानी हम यहाँ एन से भाग देंगे तो देखिए हमारा एन से एन कट जाएगा, यानी औसत क्या हो जाएगा, औसत हो जाएगा एन प्लस वन हो जाएगा। अब देखिए हमें संख्या यहाँ कितना दिया हुआ है, हमें संख्या दिया हुआ है दो सौ दस, हमें संख्या कितना दिया हुआ है, दो सौ दस दिया हुआ है। तो यहाँ अगर हम औसत निकालेंगे, हम यहाँ अगर औसत निकालेंगे तो हमारा औसत क्या हो जाएगा, हमारा औसत हो जाएगा एन प्लस वन, यानी यहाँ एन का वैल्यू हमें कितना दिया है दो सौ दस, दो सौ दस प्लस वन, यानी यहाँ हमारा औसत कितना हो जाएगा, यहाँ हमारा औसत हो जाएगा दो सौ ग्यारह, यहाँ औसत कितना हो जाएगा दो सौ ग्यारह हो जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया दो सौ ग्यारह। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक परीक्षा में पास तथा फेल विद्यार्थियों का अनुपात फाइव is to three है। यदि परीक्षा में बारह विद्यार्थी और फेल होते हैं तो अनुपात वन is to one हो जाता है। परीक्षा देने वाले कुल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, कुल विद्यार्थियों की संख्या निकालना है। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को दो तरीके से बना सकते हैं। हमारा पहला तरीका क्या है, देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में पास और फेल का हमें रेशियो दिया हुआ है। हमें रेशियो क्या दिया हुआ है, फाइव इज टू थ्री दिया हुआ है, और यह रेशियो जो है वन इज टू वन हो जा रहा है। यह ratio one is to one हो जा रहा है। यह ratio one is to one कब हो रहा है, यह ratio one is to one कब हो रहा है, जब बारह विद्यार्थी और फेल हो जा रहे हैं, यानी जो विद्यार्थी पास हो रहे थे उसमें से बारह विद्यार्थी और फेल हो जा रहे हैं, तब जाके यह रेशियो वन इज टू वन हो जा रहा है। यानी पांच विद्यार्थी की संख्या में बारह का कमी हुआ और फेल विद्यार्थी की संख्या में बारह का वृद्धि हुआ। तो देखिए हम यहाँ से क्रॉस प्रोडक्ट लगा के हम यहाँ से कुल विद्यार्थी की संख्या निकाल सकते हैं। हम इस तीन से एक में गुणा करेंगे, उसके बाद हम इस पाँच से एक में गुणा करेंगे और इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। उसके बाद हम इस एक से माइनस बारह में गुणा करेंगे, उसके बाद हम इस एक से प्लस बारह में गुणा करेंगे और इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। हम बड़े में से छोटे को माइनस करेंगे। अब देखिए हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं, हम इसे क्या लिख सकते हैं, अगर हम यहाँ एक से पा, पाँच में गुणा करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, माइनस अगर हम इस तीन से एक में गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ये किसके बराबर हो जाएगा, हम यहाँ गुणा करेंगे, अगर एक से माइनस बारह में गुणा करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, माइनस बारह, और इस एक से अगर हम प्लस बारह में गुणा करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, प्लस बारह, यानी माइनस बारह से हमारा प्लस बारह बड़ा है, यानी हम प्लस बारह में से माइनस करेंगे माइनस बारह, यानी यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, हम इस पाँच में से अगर तीन माइनस करेंगे तो हमारा हो जाएगा दो यूनिट। दो यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा बारह प्लस कितना हो जाएगा बारह, यानी बारह प्लस बारह कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। दो यूनिट हमारा क्या निकल के आ गया, चौबीस निकल के आ गया। तो देखिए हमें क्या निकालना है, कुल विद्यार्थी की संख्या निकालना है। तो देखिए पास कितना विद्यार्थी हो रहा है, पाँच यूनिट, और फेल कितना हो रहा है, तीन यूनिट, यानी टोटल विद्यार्थी की संख्या कितना हो गया, आठ यूनिट। तो हम यहाँ से आठ यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। दो यूनिट किसके बराबर है, चौबीस के बराबर, तो हम यहाँ से आठ यूनिट निकालेंगे। अब देखिए दो को आठ बनाने के लिए हमें चार से गुना करना पड़ रहा है, तो इस चौबीस में भी हम चार से गुना करेंगे, यानी चौबीस में चार से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, छियानवे हो जाएगा। यानी टोटल विद्यार्थी का संख्या क्या निकल के आ गया, छियानवे निकल के आ गया। अब देखिए हमारा दूसरा मेथड, हमारा जो है दूसरा मेथड, हमें क्या दिया हुआ है, हमें पास और फेल का रेशियो दिया हुआ है। हमें पास और फेल का रेशियो दिया हुआ है, पास और फेल का हमें रेशियो दिया हुआ है। रेशियो कितना दिया है, फाइव इज टू थ्री, और बाद में यह रेशियो जो है वन इज टू वन हो जा रहा है, बाद में यह ratio one is to one हो जा रहा है। अब देखिए हम ये मान लेते हैं कि पांच विद्यार्थी पास हो रहा है और तीन विद्यार्थी फेल हो रहा है, यानी परीक्षा में टोटल विद्यार्थी कितना हो गया, आठ विद्यार्थी हो गया। अब देखिए बाद में ये जो रेशियो है वन इस टू वन हो जा रहा है, यानी हम ये मान लेते हैं कि एक विद्यार्थी फेल हो रहा है और एक विद्यार्थी पास हो रहा है, यानी यहाँ परीक्षा में विद्यार्थी की संख्या कितना हो गया, दो हो गया। अब देखिए एक ही परीक्षा है तो विद्यार्थी की संख्या हमारा बराबर होना चाहिए। यहाँ विद्यार्थी की संख्या कितना हुआ आठ और यहाँ विद्यार्थी की संख्या कितना हो गया दो। अब देखिए हम इसे बराबर करने के लिए हम नीचे अगर चार से गुना कर लें तो ये भी हमारा आठ बन जाएगा। हम इसमें अगर चार से गुना करेंगे तो हमें इस पूरे रेशियो में चार से गुना करना पड़ेगा, यानी यहाँ से हमारा रेशियो क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा रेशियो हो जाएगा, यहाँ से पास और फेल का जो रेशियो हो जाएगा five is to five is to three, और दूसरा रेशियो क्या हो जाएगा, जब हम इसमें चार से गुना कर लेंगे तो ये रेशियो हो जाएगा फोर इस टू फोर हो जाएगा। अब देखिए पहले जो है पाँच यूनिट विद्यार्थी पास हो रहे थे और तीन यूनिट विद्यार्थी फेल हो रहे थे। अब जो है चार यूनिट विद्यार्थी जो है पास हो रहे हैं और चार यूनिट फेल हो रहे हैं, यानी पास के संख्या में एक यूनिट का कमी हुआ और फेल की संख्या में एक यूनिट का वृद्धि हुआ। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि बारह विद्यार्थी और फेल होते हैं, तो यानी इस एक यूनिट का जो वैल्यू है, इस एक यूनिट का जो वैल्यू है हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस एक यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है बारह विद्यार्थी। तो हम यहाँ से टोटल विद्यार्थी की संख्या निकाल सकते हैं। टोटल विद्यार्थी की संख्या कितना है आठ यूनिट, यानी हम यहाँ से आठ यूनिट का वैल्यू निकालेंगे। बारह में हम आठ से गुना करेंगे, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया छियानवे विद्यार्थी, और यहाँ से भी हमारा टोटल विद्यार्थी की संख्या क्या निकल के आया था छियानवे। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन ये पुरुष विद्यार्थियों के औसत अंक 25 तथा महिला विद्यार्थियों के औसत अंक 40 है। यदि कक्षा के सभी विद्यार्थियों के औसत अंक 30 है तो ज्ञात करें पुरुष तथा महिला विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात क्या है। हमें क्या निकालना, संख्या का अनुपात निकालना है। तो देखिए हम यहाँ संख्या का अनुपात कैसे निकाल सकते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पुरुष विद्यार्थियों का औसत अंक दिया हुआ है, महिला विद्यार्थियों का औसत अंक दिया हुआ है और पूरे कक्षा का हमें औसत अंक दिया हुआ है। तो देखिए अगर हम यहाँ एलिगेशन लगाएंगे तो जो हमारा नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, हम औसत अंक कैसे निकालते हैं, हमें जितना भी विद्यार्थी दिया गया होगा उनका अंकों का हम योग करेंगे और उनके संख्या से हम भाग देंगे तो हमारा औसत अंक निकल के आएगा। यानी हम यहाँ भाग किससे दे रहे हैं, संख्या से भाग दे रहे हैं। तो अगर हम यहाँ औसत अंक में एलिगेशन लगाएंगे तो जो हमारा नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, संख्या का रेशियो निकल के आएगा। तो देखिए हम यहाँ एलिगेशन लगाएंगे, हमें जो है पुरुष और महिला विद्यार्थी का हमें क्या दिया हुआ, औसत अंक दिया हुआ है। पुरुष विद्यार्थी का औसत अंक कितना है पच्चीस है और महिला विद्यार्थी का औसत अंक कितना दिया हुआ है चालीस दिया हुआ है। और पूरे कक्षा का हमें औसत अंक कितना दिया हुआ है, पूरे कक्षा का हमें औसत अंक तीस दिया हुआ है। तो हम यहाँ एलिगेशन लगाएंगे, हम एलिगेशन लगाते हैं तो बड़े में से छोटे को माइनस करते हैं, यानी हम यहाँ चालीस में से तीस को माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। उसके बाद हम इस तीस में से पच्चीस माइनस करेंगे, यानी ये कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। यानी यहाँ से हमारा रेशियो क्या निकल के आ गया टेन इस टू फाइव, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं टू इस टू वन। यानी हमारा रेशियो क्या निकल के आ गया, संख्या का रेशियो निकल के आ गया टू इस टू वन। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो संख्याओं का योग 36 है और उनका एलसीएम और एचसीएफ क्रमशः 105 और 3 है, तो उनके व्युत्क्रमों का योग ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना है, व्युत्क्रमों का योग निकालना है। तो देखिए हम दो संख्या मान लेते हैं, हम दो संख्या ए और बी मान लेते हैं। तो देखिए हमें क्या दिया हुआ है, दोनों संख्याओं का योग दिया हुआ है। हमने दो संख्या मान लिया ए और बी, यानी हमें ए प्लस बी क्या दिया हुआ है, ए प्लस बी हमें छत्तीस दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में एलसीएम और एचसीएफ दिया हुआ है। हमें एलसीएम कितना दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में एलसीएम दिया हुआ है 105 और हमें एचसीएफ कितना दिया हुआ है, हमें एचसीएफ दिया हुआ है, एचसीएफ कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है। हमें एचसीएफ कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है। तो देखिए एक हमारा कंसेप्ट होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या इक्वल टू एलसीएम गुणे एचसीएफ, यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं पहली संख्या हमारी क्या है ए, दूसरी संख्या बी है और एलसीएम गुणे एचसीएफ, एलसीएम गुणे एचसीएफ। देखिए यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा ए गुणे बी इक्वल टू एलसीएम कितना है 105, 105 गुणे तीन हो जाएगा। अब देखिए हम इसका यूज करने वाले हैं आगे। हमसे क्या पूछ रहा है, व्युत्क्रम का योग पूछ रहा है। हमसे जो है व्युत्क्रम का योग पूछ रहा है, यानी वन बटा ए प्लस वन बटा बी हमसे पूछ रहा है। हमसे क्या पूछ रहा है, वन बटा ए प्लस वन बटा बी पूछ रहा है। अब देखिए हम यहाँ से योग निकालेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बी प्लस ए बटा ए इंटू बी हो जाएगा। यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं ए प्लस बी बटा ए इंटू बी। अब देखिए ए प्लस बी हमें क्या पता है, छत्तीस पता है, तो हम यहाँ वैल्यू रखेंगे ए प्लस बी हमें क्या पता है, छत्तीस पता है, और ए गुने बी हमें कितना पता है, एक सौ पाँच गुने तीन, यानी हम यहाँ रखेंगे एक सौ पाँच गुने तीन। अब देखिए हम इसे अगर काटेंगे, हम इसे अगर काटेंगे तो ये तीन से कितने बार में जाएगा, ये तीन से बारह बार में जाएगा, ये तीन से कितने बार में जाएगा, बारह बार में। हम यहाँ, हम यहाँ अगर तीन से अगर काटेंगे इसे तो ये तीन से चार बार में चला जाएगा, और हम इसे तीन से काटेंगे तो कितने बार में जाएगा, ये तीन से पैंतीस बार में जाएगा, ये तीन से कितने बार में चला जाएगा, पैंतीस बार में। यानी यहाँ से हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, चार बटा पैंतीस। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, चार बटा पैंतीस। व्युत्क्रम का योग कितना निकल के आ गया, चार बटा पैंतीस। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया एक संख्या जब क्रमिक रूप से तीन, पाँच और आठ से विभाजित की जाती है तो शेष क्रमशः एक, चार और सात बचता है। संबंधित शेष का पता लगाएं जब विभाजकों का क्रम उलट दिया जाए। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक संख्या को जब हम क्रमिक रूप से तीन, पाँच और आठ से विभाजित करें तो हमारा शेष जो है एक, चार और सात बच रहा है। तो हमसे क्या पूछ रहा है कि उसी संख्या को जब हम विभाजकों का क्रम उलट दें, यानी हम पहले तीन, पाँच और आठ से क्रमिक रूप से भाग दे रहे थे, तो हम आठ, पाँच और तीन से अगर क्रमिक रूप से भाग देंगे तो हमारा शेष कितना आएगा, हमें ये निकालना है। तो हमें सबसे पहले संख्या निकालना पड़ेगा। अब देखिए हम संख्या कैसे निकालेंगे, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि एक संख्या है, एक संख्या है, जब हम उसे तीन से भाग दे रहे हैं, जब हम उसे तीन से भाग दे रहे हैं तो हमारा शेष कितना बच रहा है, एक बच रहा है। जब हम उसे क्रमिक रूप से पाँच से भाग दे रहे हैं तो हमारा शेष कितना बच रहा है, चार बच रहा है। और जब हम उसे आठ से भाग दे रहे हैं, जब हम उसे आठ से भाग दे रहे हैं तो हमारा शेष कितना बच रहा है, हमारा शेष सात बच रहा है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व करने के लिए हम ये मान के चलेंगे कि जिससे हम अंतिम बार भाग दे रहे हैं, जिससे हम अंतिम बार भाग दे रहे हैं तो हमारा भागफल एक आ रहा है, हमारा भागफल एक आ रहा है। हम ये मान के चलेंगे क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व करने के लिए। हम यहाँ भागफल को जीरो के अलावा कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन हम अगर एक मानेंगे तो हमारा क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो पाएगा। तो देखिए हम ये मान लेते हैं कि हमारा भागफल जो है एक आया। जब हमारे यहाँ संख्या होगी जो हम उसे आठ से जब भाग दे रहे हैं तो भागफल एक आ रहा है और शेष हमारा सात आ रहा है। तो यहाँ हमारी संख्या कौन सी हो सकती है, यानी हम हम यहाँ भागफल से हम यहाँ भागफल से भाजक में गुणा करेंगे और शेष को ऐड करेंगे, यानी यहाँ हमारी संख्या क्या हो जाएगी, हम आठ में एक से गुणा करेंगे और सात ऐड करेंगे, यानी यहाँ हमारी संख्या क्या हो जाएगी, पंद्रह हो जाएगी। अब देखिए यहाँ जो हमारी संख्या है, हम जब पाँच से भाग दे रहे हैं तो हमारा भागफल क्या आ रहा है, पंद्रह आ रहा है और शेष जो है चार आ रहा है, यानी यहाँ संख्या क्या हो जाएगी, हम पंद्रह में पाँच से गुणा करेंगे ये हमारा कितना हो जाएगा पचहत्तर, हम पचहत्तर में चार ऐड करेंगे ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा उनासी, ये कितना हो जाएगा उनासी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ जो संख्या होगी जब हम उसे तीन से भाग दे रहे होंगे तो हमारा भागफल क्या आ रहा है, उनासी आ रहा है और शेष क्या आ रहा है, एक आ रहा है। तो देखिए हम इस उनासी में तीन से गुणा करेंगे, उनासी में तीन से गुणा करेंगे ये कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, ये हो जाएगा उनासी में जब हम तीन से गुणा करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये दो सौ सैंतीस हो जाएगा। दो सौ सैंतीस में हम एक ऐड करेंगे ये हमारा कितना हो गया दो सौ अड़तीस, ये कितना हो जाएगा दो सौ अड़तीस हो जाएगा। अब देखिए हमें संख्या पता चल गया, हमें संख्या पता चल गया, हमारी संख्या क्या है, हमारी जो संख्या है दो सौ अड़तीस है, संख्या क्या है दो सौ अड़तीस है। अब देखिए इस संख्या को हम सबसे पहले आठ से भाग देंगे, सबसे पहले आठ से भाग देंगे, उसके बाद हम पाँच से भाग देंगे, उसके बाद हम तीन से भाग देंगे। तो हमें यहाँ शेष निकालना है कि हमारा शेष यहाँ क्या आएगा। तो देखिए जब हम आठ से भाग देंगे इस संख्या को तो ये आठ से कितने बार में जाएगा, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, हाथ में कितना आ जाएगा, हाथ में आ जाएगा सात, यानी अठहत्तर हो जाएगा। आठ नवा बहत्तर, आठ नवा बहत्तर, यानी शेष कितना हो जाएगा, शेष हमारा कितना हो जाएगा, छः शेष हो जाएगा। अब देखिए इस उनतीस में जब हम पाँच से भाग देंगे, उनतीस में पाँच से भाग देंगे तो पाँच में हम पाँच से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, यानी पाँच बार में जाएगा, शेष कितना बच जाएगा, चार बच जाएगा। उसके बाद हम इस पाँच को जब तीन से भाग देंगे तो यह एक बार में जाएगा और शेष कितना बच जाएगा, दो बच जाएगा। यानी यहाँ से हमारा शेष क्या निकल के आएगा, यहाँ से हमारा शेष निकल के आएगा, शेष क्या निकल के आएगा, छः, चार और दो। हमारा शेष क्या निकल के आएगा, जब हम उस संख्या को आठ, पाँच और तीन से क्रमिक रूप से विभाजित करेंगे तो शेष हमारा क्रम से क्या निकल के आएगा, छः, चार और दो निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, छः, चार और दो। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो वर्गों के परिमाप 40 सेंटीमीटर तथा 32 सेंटीमीटर है। तीसरे वर्ग का परिमाप बताएं जिसका क्षेत्रफल पहले दो वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर है। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जिन दो वर्गों का हमें परिमाप दिया हुआ है उनका हम सबसे पहले भुजा निकालेंगे। देखिए हम परिमाप कैसे निकालते हैं, वर्ग का परिमाप का हमारा जो फार्मूला होता है फोर इंटू भुजा। तो देखिए एक वर्ग का जो परिमाप हमें दिया हुआ है, एक वर्ग का परिमाप हमें कितना दिया हुआ है, चालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, और दूसरे वर्ग का हमें परिमाप कितना दिया हुआ है, बत्तीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो हम सबसे पहले इन दोनों वर्गों का हम क्या निकालेंगे, भुजा निकालेंगे। तो देखिए परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है, फोर इंटू भुजा। फोर इंटू भुजा हमें कितना दिया हुआ है, चालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो यहाँ से भुजा हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से हमारा भुजा क्या निकल के आ जाएगा, हम इसे चार से भाग देंगे तो भुजा निकल के आ जाएगा सौ सेंटीमीटर। तो देखिए इसका हम जब क्षेत्रफल निकालेंगे, यानी वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, यानी हम यहाँ से भुजा स्क्वायर निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दस का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए दूसरे वर्ग का जिसका हमें परिमाप कितना दिया है, बत्तीस सेंटीमीटर, तो हम इसका भुजा निकालेंगे, यानी परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है, फोर इंटू भुजा। ये हमें कितना दिया हुआ है, ये हमें दिया हुआ है बत्तीस सेंटीमीटर, यानी यहाँ से भुजा हमारा क्या हो जाएगा, जब हम इसे चार से भाग देंगे तो ये कितने बार में जाएगा, आठ बार में, यानी भुजा निकल के आ गया आठ सेंटीमीटर। तो हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, यानी वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर। हम आठ का स्क्वायर करेंगे, आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चौंसठ। ये हमारा कितना निकल के आएगा, चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि तीसरे वर्ग का परिमाप बताएं जिसका क्षेत्रफल पहले दो वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर है। तो हम पहले दो वर्गों के क्षेत्रफल का अंतर निकालेंगे। देखिए इनके बीच का अंतर कितना है, हम सौ में से चौंसठ माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा, सौ में से चौंसठ माइनस करेंगे, ये हमारा हो जाएगा छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा, छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी जो तीसरा वर्ग है, जो तीसरा वर्ग है उसका एरिया कितना है, एरिया कितना है, इन दोनों वर्गों के एरिया के डिफरेंस के बराबर है। यानी ए स्क्वायर कितना है, तीसरे वर्ग का ए स्क्वायर कितना है, छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी यहाँ से हमारा ए पता चल जाएगा, ए कितना हो जाएगा, छः सेंटीमीटर हो जाएगा। ए कितना हो जाएगा, छः सेंटीमीटर। और हमें क्या निकालना है, तीसरे वर्ग का परिमाप निकालना है। तो देखिए हम वर्ग का परिमाप कैसे निकालते हैं, फोर इंटू भुजा, यानी फोर इंटू भुजा क्या हो जाएगा, हम यहाँ छः में चार से गुणा करेंगे, ये कितना हो जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर। यानी तीसरे वर्ग का परिमाप क्या निकल के आ गया, चौबीस सेंटीमीटर निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक ट्रेन 300 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है, जो यात्रा की जाने वाली कुल दूरी से 40% कम है। ट्रेन की मरम्मत में एक घंटे का समय लगता है और अब ट्रेन की गति मूल गति से 20% कम हो जाती है। कुल विलंब दो घंटे है, तो ट्रेन की आरंभिक गति ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, ट्रेन की आरंभिक गति निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि एक ट्रेन जो है 300 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जा रही है, जो यात्रा की जाने वाली कुल दूरी से 40 प्रतिशत कम है। यानी जहां दुर्घटना हो रही है ट्रेन, वहां तक का जो दूरी है वो कुल दूरी से 40 प्रतिशत कम है। यानी ये जो कुल दूरी का कितना हो जाएगा, 60 प्रतिशत हो जाएगा। यानी शेष दूरी कितना हो गया, 40 प्रतिशत। अब देखिए ये जो 60 प्रतिशत दूरी चलने के बाद एक्सीडेंट हो रही है, लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया, 300 किलोमीटर। यानी इस 60 प्रतिशत का वैल्यू कितना है, 300 किलोमीटर है। 60 प्रतिशत का वैल्यू कितना है, 300 किलोमीटर। तो हम यहाँ से 40 प्रतिशत का वैल्यू निकाल सकते हैं। हम 60 में अगर 5 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, 300 हो जाएगा। तो हम 40 में 5 से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 200 किलोमीटर हो जाएगा। अब देखिए ट्रेन जो है अपने गंतव्य पे दो घंटे के विलंब से पहुंच रही है। तो देखिए एक घंटा तो मरम्मत में समय लग रहा है, एक घंटा मरम्मत में समय लग रहा है। तो हम मरम्मत के समय को अगर हटा दें तो ट्रेन अपने गंतव्य पे एक घंटा के विलंब से पहुंचेगी। एक घंटा के विलंब से क्यों पहुंच रही है? क्योंकि ये जो 200 किलोमीटर की दूरी है, इस दूरी को अपने मूल्य स्पीड से ना जाके अपने मूल्य स्पीड के 20 प्रतिशत कम स्पीड से जा रही है। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो 20 प्रतिशत कम स्पीड से जा रही है तो हम 20 प्रतिशत का फ्रैक्शन निकालेंगे। देखिए 20 प्रतिशत कम स्पीड से जा रही है तो हम यहाँ से 20 प्रतिशत का फ्रैक्शन निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा पाँच। अब देखिए ये जो निश्चित दूरी है 200 किलोमीटर, यहाँ जो है हम अगर स्पीड का रेशियो निकालेंगे तो उसका अपोजिट हमारा क्या हो जाएगा, टाइम का रेशियो हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से स्पीड का रेशियो निकाल सकते हैं। हम ये मान लेंगे कि हमारा मूल जो स्पीड था पाँच किलोमीटर पर घंटा था, तो अब स्पीड कितना हो गया, एक का कमी हो गया, यानी अब स्पीड कितना हो गया, चार किलोमीटर पर घंटा हो गया। यानी यहाँ से अगर हम स्पीड का रेशियो निकालेंगे, हम यहाँ से अगर स्पीड का रेशियो निकालेंगे तो ये स्पीड का रेशियो क्या हो जाएगा, फाइव is to four हो जाएगा। यानी पहले स्पीड उसका अगर पाँच यूनिट होगा तो अब स्पीड कितना हो गया, चार यूनिट हो गया। तो देखिए टाइम का टाइम का अगर रेशियो हम यहाँ से निकालेंगे तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि ये जो 200 किलोमीटर का दूरी क्या है, फिक्स है, निश्चित दूरी है। यानी यहाँ से टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, फोर is to five हो जाएगा। यानी अगर पहले अपने मूल्य स्पीड से ही ये 200 किलोमीटर दूरी जाती तो चार यूनिट का समय लगता, लेकिन अपना स्पीड 20 प्रतिशत कम कर ली है, जिसके कारण पाँच यूनिट का समय लग रहा है। यानी कितना ज़्यादा समय लग रहा है, कितना ज़्यादा समय लग रहा है, एक यूनिट ज़्यादा समय लग रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक घंटा ज़्यादा समय लग रहा है। यानी एक यूनिट किसके बराबर है, एक यूनिट किसके बराबर है, एक यूनिट जो है, एक यूनिट एक घंटा के बराबर है। तो हम यहाँ से चार यूनिट निकाल सकते हैं। चार यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, चार घंटा के बराबर। यानी अगर अपने मूल्य स्पीड के साथ जाती तो चार घंटा का और समय लगता। यानी दूरी कितना है, दूरी जो है 200 किलोमीटर है। यानी 200 किलोमीटर की दूरी जाने में अगर मूल्य स्पीड से जाती तो चार घंटा का समय लगता। तो हम यहाँ से स्पीड निकाल सकते हैं। हम यहाँ से स्पीड निकालेंगे, स्पीड हमारा क्या हो जाएगा, 200 किलोमीटर का 200 किलोमीटर का दूरी है और चार घंटा का समय, यानी स्पीड हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ से हमारा स्पीड निकल के आ जाएगा 50 किलोमीटर, 50 किलोमीटर पर घंटा। यानी ट्रेन का मूल स्पीड हमारा क्या निकल के आ गया, 50 किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है, एक नाव की गति धारा के विपरीत दिशा में 40 किलोमीटर पर घंटा है तथा स्थिर जल में 55 किलोमीटर पर घंटा है। नाव की गति धारा की दिशा में क्या होगी? हमें क्या निकालना है, नाव की गति धारा की दिशा में निकालना है। देखिए जब भी नाव धारा के विपरीत जाती है तो उस केस में क्या होता है, नाव का स्पीड और धारा का स्पीड माइनस होता है। और जब भी नाव धारा की दिशा में जाती है तो उस केस में क्या होता है, नाव का स्पीड और धारा का स्पीड ऐड होता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में धारा के विपरीत स्पीड दिया हुआ है। तो हमने मान लिया कि नाव का स्पीड जो है एक्स किलोमीटर पर घंटा है और धारा का स्पीड वाई किलोमीटर पर घंटा है। यानी हमें धारा का विपरीत दिया हुआ है, यानी धारा के विपरीत क्या हो जाएगा, नाव और धारा का स्पीड माइनस होगा। यानी x माइनस वाई हमें क्या दिया हुआ है, x माइनस वाई हमें दिया हुआ है चालीस किलोमीटर, चालीस किलोमीटर पर घंटा। और हमें दूसरा क्या दिया हुआ है, स्थिर जल में नाव की चाल हमें दिया हुआ है। स्थिर जल में नाव की चाल हमें क्या दिया हुआ है, पचपन किलोमीटर पर घंटा। यानी हमें x का वैल्यू दिया हुआ है, हमें x का वैल्यू क्या दिया हुआ है, x का वैल्यू दिया हुआ है पचपन किलोमीटर, पचपन किलोमीटर पर घंटा। तो देखिए हम यहाँ से y का वैल्यू निकाल सकते हैं, हम यहाँ से y का वैल्यू निकाल सकते हैं। यानी हम पचपन में से क्या माइनस करें कि हमारा चालीस निकल के आ जाए। यानी हम इसमें से चालीस अगर माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, पंद्रह। यानी y हमारा क्या निकल के आ जाएगा, y हमारा निकल के आ जाएगा पंद्रह किलोमीटर पर घंटा। Y क्या निकल के आ गया, पंद्रह किलोमीटर पर घंटा। तो हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है नाव की गति धारा की दिशा में, यानी धारा की दिशा में जाएगी तो वहाँ नाव और धारा का स्पीड क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। यानी हमें x और y का वैल्यू पता है तो हम x प्लस वाई यहाँ से निकालेंगे, ये हमारा हो जाएगा पचपन प्लस पंद्रह, ये कितना हो जाएगा हमारा सत्तर किलोमीटर, सत्तर किलोमीटर पर घंटा। यानी धारा की दिशा में नाव का स्पीड क्या हो जाएगी, सत्तर किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि x का पचास प्रतिशत y और बीस के योग के बराबर है तो x माइनस टू वाई का मान क्या है। हमें क्या निकालना है, x माइनस टू वाई का मान निकालना है। हमें देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है x का पचास प्रतिशत, x का पचास प्रतिशत किसके बराबर है, y प्लस बीस के योग के बराबर है, y और बीस के योग के बराबर है। अब देखिए हम इसे पचास से काटेंगे, ये पचास से दो बार में जाएगा, यानी हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं, हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से लिख सकते हैं x equal to, x equal to two y plus चालीस, यानी यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा x minus two y equal to चालीस। अब देखिए हमसे क्या पूछ रहा था, हमसे पूछ रहा था x माइनस टू वाई, यहाँ से हमारा x माइनस टू वाई क्या निकल के आ गया, चालीस निकल के आ गया, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, चालीस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।